हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम लाभ एवं हानि से संबंधित प्रश्न को यहाँ पे हल करेंगे। फ्रेंड्स, आपके सामने ये प्रश्न है कि एक दुकानदार एक सिलाई मशीन आठ सौ पचास रुपया में खरीद कर एक हज़ार बीस रुपया में बेचता है, तो दुकानदार को कितने प्रतिशत लाभ हुआ? फ्रेंड्स, इस प्रकार के प्रश्न को सिंपल तरीका से यहाँ पे लगाएंगे। फ्रेंड्स, चलिए हल करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे लिखा है कि एक दुकानदार एक मशीन मतलब आठ सौ पचास रुपया में खरीदता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा कि जो खरीद मूल्य होता है उसे हम क्रय मूल्य कहते हैं। तो आठ सौ पचास रुपया में खरीदा गया है, तो आपका क्रय मूल्य फ्रेंड्स कितना होगा? आठ सौ पचास रुपया। यानी आप सिलाई मशीन कितने में खरीदे हैं फ्रेंड्स, उसका क्रय मूल्य हुआ आठ सौ पचास रुपया। फ्रेंड्स उसके बाद दुकानदार ने क्या किया है कि एक हज़ार बीस रुपया में बेचा है मशीन को। तो विक्रय मूल्य अर्थात बेचा हुआ जो मूल्य होता है उसे विक्रय मूल्य कहते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपका विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा? एक हज़ार बीस रुपया। यानी कि एक हज़ार बीस रुपया में दुकानदार ने मशीन को बेच दिया है। तो फ्रेंड्स आपका लाभ कितना हुआ? तो फ्रेंड्स लाभ बराबर होता है विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, अर्थात बेचा हुआ मूल्य में से क्रय मूल्य घटाया जाता है। तो यहाँ पे आपका विक्रय मूल्य कितना है फ्रेंड्स? एक हज़ार बीस। तो यहाँ पे लिखेंगे एक हज़ार बीस, इसमें से घटाना कितना है? आठ सौ पचास रुपया। तो आठ सौ पचास रुपया जब घटाएंगे तो आपका कितना आएगा फ्रेंड्स? देखिए जीरो में से जीरो जाएगा जीरो, और यहाँ पे से बारह में से पाँच जाएगा सात, और नौ में से आठ जाएगा एक, यानी कि एक सौ सत्तर रुपया जो आपका है क्या आ गया? लाभ आ गया है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आपका प्रश्न पूछ रहा है कि कितने प्रतिशत लाभ हुआ, यानी कि आपको जो यहाँ पे लाभ आया है इसको प्रतिशत में निकालना है। चलिए यहाँ पे निकालते हैं फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे प्रतिशत लाभ बराबर क्या फार्मूला होता है याद होना चाहिए फ्रेंड्स। प्रतिशत लाभ बराबर होता है लाभ पान क्रय मूल्य। क्या होता है फ्रेंड्स? क्रय मूल्य। एक चीज फ्रेंड्स यहाँ पे याद रखिएगा, जो यहाँ पे हर में लेते हैं क्रय मूल्य, जब भी लाभ या हानि ज्ञात करना होता है आपको तो हमेशा क्रय मूल्य पे ही ज्ञात किया जाता है, और प्रतिशत निकालना है तो यहाँ पे हम सौ का गुणा कर लेंगे। चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे लाभ देखते हैं कितना आपका आया है। देखिए आपका लाभ आया है एक सौ सत्तर रुपया। तो यहाँ पे कितना लिखेंगे फ्रेंड्स? एक सौ सत्तर अपान क्रय मूल्य कितना है फ्रेंड्स? क्रय मूल्य देख लीजिए यहाँ पे आठ सौ पचास रुपया, तो यहाँ पे लिखेंगे आठ सौ पचास। और गुणे प्रतिशत बदलना है तो सौ का गुणा किया गया है, इसी को हल कीजिए। देखिए जीरो से जीरो कटेगा और सत्रह का मतलब सत्रह से देखिए सत्रह के सत्रह और सत्रह पचे पचासी, ठीक है। अब पाँच से इस सौ को कटाए, देखिए पाँच के पाँच, पाँच दूना के दस यानी बीस। यहाँ पे आपका जो ये बीस आ रहा है फ्रेंड्स, यही बीस प्रतिशत क्या होगा आपका लाभ होगा। तो प्रतिशत लाभ कितना आएगा फ्रेंड्स, बीस प्रतिशत, और यही आपका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से प्रतिशत लाभ निकाला जा सकता है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.